जोतिश के शेत्र में अपनी सफलता का पर्चम लहरा चुके जोतिश गुरु श्री के एन राउ के हाथो मेडल से सम्मानित अपनी सटीज भविशवाणी के लिए सूप्रसित और जोतिश अलंकार एवं जोतिश आचारे एवोर्ड से सम्मानित जोतिश अचारे आचारे रमन जी मित्रों आज का हमारा टापिक है अत्यादिक कामुक जीवन साथी और highly sex loving और sex oriented spouse in astrology मित्रों काम वासना मनुष्य की एक स्वभाविक प्रविर्ति है इससे मनुष्य अपने समुदाय का विस्तार करता है काम वासना प्रते एक मनुष्य में अलग-अलग होती है किसी में जादा तो किसी में कम आज के टापिक में हम जानेंगे कि कुंडली में वह कौन से combination या कौन सी grass दितिया होती है जिसके कारण किसी में कामवासना अत्यदिक या फिर जादा होती है या फिर किसी में कामवासना की कमी होती है तो मित्रों शुरू करते हैं आज का टॉपिक अत्यादिक कामुक जीवन साथी और यूँ कहें highly sex oriented spouse in astrology मित्रों हमारा next topic है अगला topic है अत्यादिक कामुक जीवन साथी या फिर वैसा जीवन साथी जो की highly sex loving spouse हो हम वो combination देखेंगे जिसमें किसी का जीवन साथी अत्यादिक कामुक हो सकता है या highly sex spouse हो सकता है मित्रों आप जैसे देख पा रहे हैं यह एक लगन कुंडली या main birth chart है इसमें पहला भाव वही रहेगा जहां पे लगन लिखा गया है या ascendant लिखा गया है मित्रों यहाँ जो number लिखे गए है यह राशिया है जो change होती रहते है कि तुप पहला भाव वही रहेगा जहां पे लगन लिखा है और आठवी राशी के स्वामी है मंगल यानि मेश और विष्चिक के स्वामी है मंगल दो और साथ यानि विष्चब और तुला के स्वामी है शुक्र तीन और छे यानि मिथुन और कन्या राशी के स्वामी है बुद्ध चार नमबर यानि करक के स्वामी है चंद्र सी यानि प मुखे ग्रे और बाव की जानकारी देते हैं मुखे ग्रे रहेंगे शुक्र, मंघल, राअगुचंदर और राशी रहीगी साथवी, एमम् आठवी और बाव रहेंगे पहला साथवा, आधवा, एमम्, बारवा आईए अब जानते हैं वह कॉंबिनेशन जिसके कारण किसी का जीवन साती highly sex या फिर यूँक है अत्यादिक कामुक हो सकता है लगन कुंडली में मंगल शुकर की युति काम वासना को उगर कर देती है अगर किसी की कुंडली में मंगल और शुकर साथ में हो तो ये काम वासना को उगर कर देती है तुला राशी में चंदर और शुकर की यूतियों तो भी काम वासना बढ़ा देती है अगर सब्तम भाव में शुक्र हो यानि सब्तम भाव में शुक्र हो तो अत्यांत कामुक बना देती है आठवे और बारवे भाव में भी शुक्र और मंगल जातक को कामुक बनाती है यानि आठवे भाव में या फिर बारवे भा का प्रभावो तो भी जातक कामुक बनता है लगन में शनी होने से वासना अधिक होती है अगर लगन में शनी हो तो वासना ज़रूरत से ज़ादा होती है शनी की अगर चंदर शुक्र मंगल से युती हो तब भी काम वासना को काफी बढ़ाता है चंदर अगर बारवे भाव मे मीन राशी में हो चंदर अगर बारवे बाव में मीन राशी में हो तब भी काम वासना जातक में अधिक होगी मंगल की उपस्तती अगर आठवे नोवे या बारवे में हो तो जातक कामुक होता है मंगल यदी मंगल ग्रह यदी आठवे भाव में नौवे भाव में या बार्वे में हो तो भी जातक अत्यदिक कामुक हो सकता है मंगल की राशी में शुक्री या शुक्री की राशी में मंगल से तो भी जातक अत्यदिक कामुक बनता है काम वासना में बारवे भाव का स्वामी मुख्य है और वे अगर शुक्र या मंगल हो और सब्तम भाव में आ जाए यानि बारवे भाव का स्वामी सब्तम भाव में आ जाए तो भी जातक कामुक होता है किसी इस तरीकी नवाश में शनी अगर शुक्र की राशी में हो और शुक्र अगर शनी की राशी में हो तो उसकी यौन अकांगशा बहुत बढ़ जाती है तो मित्रो हमने जाना कि अत्यदिक कामों साथी के कॉमिनेशन्स क्या है और अगर मित्रो आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूरी से लाइक करें इस पर कमेंट करें शेयर करें और साथी साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको मुझसे कुछ परामर्श किया वाशकता है तो आप वाट्सअप कर सकते हैं 9911 351351 पर या फिर आप लॉग इन भी कर सकते हैं www.astrologerraman.com पर अगर आप भी समस्याओं से परिशान हैं और समधान पाकर अपने जीवन को सुख में बनाना चाहते हैं तो जाने माने जोतिशाचारे आचारे रमन जी से मिलकर इन सभी समस्याओं का समधान प्राप्त करें 3341 सेक्टर 23 कुड़ा, गुर्गाव, हरियाना 122001 हमारे कॉंटाक नंबर्स हैं 09911 351351 08130 201 201 हमारे वेबसाइट है www.theindianastrology.com www.theindianastrology.com